Hello everyone, welcome back to online target math. तो आज जो है एनवायरनमेंट का पांचवा टॉपिक पढ़ाने के लिए जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिएगा। तो पहला क्वेश्चन है, कौन सी बीमारी दूषित पानी के पीने से फैलता है? तो इसका पहला ऑप्शन है टाइफाइड, दूसरा ऑप्शन है स्कर्वी, तीसरा ऑप्शन है एनीमिया और चौथा ऑप्शन है टेटनस। तो दूषित पानी पीने से जो फैलती है वो बीमारी है टाइफाइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्रथम साहित्य स्रोत है? तो साहित्य स्रोत प्रथम कौन सा साहित्य स्रोत है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऋग्वेद। प्रथम साहित्य स्रोत जो है ऋग्वेद है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में निन्यानवे प्रतिशत भाग पर किन दो गैसों का विस्तार है? तो पहला ऑप्शन है ओजोन एवं ऑक्सीजन, दूसरा ऑप्शन है ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन, तीसरा ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड एवं ओजोन और चौथा ऑप्शन है आर्गन एवं ओजोन। तो वायुमंडल में निन्यानवे प्रतिशत भाग पर जो है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है। ऑक्सीजन 21% और नाइट्रोजन जो है 78% होता है, तो जो कि निन्यानवे परसेंट हो गया। और वन परसेंट में अदर गैस होता है। तो अदर गैस में जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया zero point zero three percent C O two होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा स्वस्थ हड्डियों के लिए आवश्यक है? तो स्वस्थ हड्डी के लिए आवश्यक है तो पहला ऑप्शन देखिएगा कैल्शियम एवं विटामिन डी, दूसरा ऑप्शन है पोटासियम एवं विटामिन के, तीसरा ऑप्शन है कैल्शियम एवं विटामिन ई और चौथा ऑप्शन है कैल्शियम एवं विटामिन सी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वस्थ हड्डी के लिए जो है कैल्शियम और विटामिन डी आवश्यक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो पहला गॉडविन ऑस्टिन, दूसरा है माउंट एवरेस्ट, तीसरा ऑप्शन है नंदा देवी और चौथा ऑप्शन है कंचनजंगा। तो भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो है कंचनजंगा हो जाएगा। और हिमालय की सबसे सबसे ऊंची चोटी पूछेगा तो माउंट एवरेस्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे पूछा है भारत में हिमालय की सबसे ऊंची, तो भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा हो जाएगा और हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो है माउंट एवरेस्ट हो जाएगा जो कि नेपाल में है। तो इसका राइट आंसर कंचनजंगा होगा, भारत में पूछ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल के सबसे निचली परत का क्या नाम है? तो पहला ऑप्शन है क्षोभ मंडल, दूसरा ऑप्शन है समताप मंडल, तीसरा ऑप्शन है ओजोन मंडल और चौथा ऑप्शन है आयन मंडल। तो वायुमंडल की सबसे निचली परत जो है उसका नाम है क्षोभ मंडल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी की कमी से कौन सा बीमारी होता है? तो पहला ऑप्शन है स्कर्वी, दूसरा ऑप्शन है बेरी बेरी, तीसरा ऑप्शन है रतौंधी और चौथा ऑप्शन है पोलियो। तो विटामिन सी की कमी से जो है स्कर्वी होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्कर्वी। और रतौंधी पूछेगा तो रतौंधी विटामिन ए की कमी से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। पहला ऑप्शन है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, तीसरा है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान और चौथा है कैबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। तो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान पूछेगा तो पहला राष्ट्रीय उद्यान भारत का जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो कि उत्तराखंड में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम का प्रसिद्ध एक सींग वाले गेंडे वाला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? पहला है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, तीसरा है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान और चौथा है नामदफा राष्ट्रीय उद्यान। तो एक सींग गेंडा वाला राष्ट्रीय उद्यान पूछेगा तो एक सींग गेंडा वाला राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। नंदा नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान जो है उत्तराखंड में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय चट्टान है? तो पहला ऑप्शन है बेसाल्ट, दूसरा ऑप्शन है चूना पत्थर, तीसरा ऑप्शन है स्लेट और चौथा ऑप्शन है ग्रेफाइट। तो आग्नेय चट्टान का उदाहरण जो है आग्नेय चट्टान हो जाएगा बेसाल्ट, तो इसका राइट आंसर बेसाल्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन है? तो विश्व की सबसे लंबी नदी जो है, पहला ऑप्शन है नील, दूसरा ऑप्शन है अमेजन, तीसरा ऑप्शन है यांगटीसी, चौथा ऑप्शन है गंगा। तो विश्व की सबसे लंबी नदी पूछेगा तो विश्व का सबसे लंबी नदी हो जाएगा नील नदी, और सबसे बड़ा नदी पूछेगा तब अमेजन नदी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता मापने का यंत्र है। पहला ऑप्शन है बैरोग्राफ, दूसरा ऑप्शन है फिजियोग्राफ, तीसरा ऑप्शन है सिस्मोग्राफ और चौथा ऑप्शन है बैरोमीटर। तो भूकंप का तीव्रता मापने वाला यंत्र जो है उसका नाम है सिस्मोग्राफ, और जो पैमाना पे नापता है तो उसको रिएक्टर स्केल बोला जाता है। रिएक्टर स्केल पैमाना पर मापा जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है। पहला ऑप्शन है बाईस दिसंबर, दूसरा ऑप्शन है इक्कीस मार्च, तीसरा ऑप्शन है इक्कीस जून और चौथा ऑप्शन है तेईस सितंबर। तो दक्षिणी गोलार्ध पे जो है सबसे लंबा दिन जो है बाईस सितंबर को, बाईस दिसंबर को होता है। तो पहला ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, दक्षिणी गोलार्ध पे सबसे लंबा दिन बाईस दिसंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक सोयाबीन का उत्पादन करने वाला देश है। पहला ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरा ऑप्शन है भारत, तीसरा ऑप्शन है इंग्लैंड और चौथा ऑप्शन है स्पेन। तो विश्व में सर्वाधिक सोयाबीन का उत्पादन जो है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका करता है। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, विश्व का सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादन करने वाला देश है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? पहला ऑप्शन है राजस्थान, दूसरा ऑप्शन है असम, तीसरा ऑप्शन है तमिलनाडु और चौथा ऑप्शन है उत्तर प्रदेश। तो बिहू जो है ये असम का लोक नृत्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? तो पहला ऑप्शन है राजस्थान, दूसरा ऑप्शन है गुजरात, तीसरा ऑप्शन है गोवा और चौथा ऑप्शन है महाराष्ट्र। तो समुद्री सीमा जिसका नहीं होगा, तो समुद्री सीमा गुजरात का भी है, गोवा का भी है और महाराष्ट्र का भी है। तो बच रहा है एक ऑप्शन राजस्थान। तो राजस्थान का कोई समुद्री सीमा नहीं है, बाकी गुजरात का भी है, गोवा का भी है, महाराष्ट्र का भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी के प्रदूषण, किसी नदी के प्रदूषण की माप की जाती है? तो पहला ऑप्शन है बीओडी, दूसरा ऑप्शन है प्रे प्रेयरी, तीसरा ऑप्शन है बायोम, चौथा ऑप्शन है आर्सेनिक। तो किसी भी नदी का जो प्रदूषण मापा जाता है बीओडी से मापा जाता है। तो इसका राइट आंसर बीओडी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायरस से होने वाला रोग है। पहला ऑप्शन है जुकाम, दूसरा ऑप्शन है टाइफाइड, तीसरा ऑप्शन है टीबी और चौथा ऑप्शन है मलेरिया। तो वायरस से जो है मलेरिया होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण कारक है। तो पहला ऑप्शन है वर्षा, दूसरा ऑप्शन है तापमान, तीसरा ऑप्शन है आर्द्रता और चौथा ऑप्शन है वायु। तो कृषि को जो प्रभावित करने वाला मौसम है वो है वर्षा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्षा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी? तो भारत में जो है प्रोजेक्ट टाइगर का शुरुआत कब किया गया था ये पूछ रहा है। तो पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ बहत्तर, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ तिहत्तर, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ बिरासी और चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ अट्ठासी। तो भारत में जो है प्रोजेक्ट टाइगर का शुरुआत किया गया था उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिहत्तर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गोल्फ ऑफ मन्नार मेरीन राष्ट्रीय पार्क स्थित है? तो पहला ऑप्शन है गुजरात, दूसरा ऑप्शन है तमिलनाडु, तीसरा ऑप्शन है अंडमान निकोबार और चौथा ऑप्शन है चौथा ऑप्शन है पश्चिम बंगाल। तो भारत में जो है किस राज्य में गोल्फ ऑफ मन्नार मेरीन राष्ट्रीय पार्क है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Tamil Nadu. Gulf of Mannar marine राष्ट्रीय पार्क जो है तमिलनाडु में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रायद्वीपीय क्षेत्र में निम्नलिखित राज्य सम्मिलित है। तो पहला ऑप्शन है उड़ीसा, छत्तीसगढ़ एवं आंध्र प्रदेश, दूसरा ऑप्शन है तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश, तीसरा ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और चौथा ऑप्शन है महाराष्ट्र, गुजरात एवं गोवा। तो भारत में प्रायद्वीपीय क्षेत्र जो है तो इसका हो जाएगा राइट आंसर तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश प्रायद्वीपीय क्षेत्र हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन किसका एकीकरण है? पहला ऑप्शन है पारिस्थितिकी, विषाणु विज्ञान एवं विज्ञान का, दूसरा ऑप्शन है विज्ञान सामाजिक अध्ययन एवं पर्यावरण शिक्षा का, तीसरा ऑप्शन है विज्ञान एवं सामाजिक अध्ययन का और चौथा ऑप्शन है पर्यावरण विज्ञान एवं सामाजिक अध्ययन का। तो पर्यावरण अध्ययन जो है विज्ञान सामाजिक अध्ययन एवं पर्यावरण शिक्षा का है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, विज्ञान सामाजिक अध्ययन एवं पर्यावरण शिक्षा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला देश है। तो विश्व में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला देश पूछ रहा है, तो पहला ऑप्शन है रूस, दूसरा ऑप्शन है चीन, तीसरा ऑप्शन है इंग्लैंड और चौथा ऑप्शन है स्पेन। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला पूछ रहा है तो सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल रूस का है, तो विश्व का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला देश रूस हो जाएगा। अगर जनसंख्या पूछेगा तो चीन हो जाएगा। सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश पूछेगा, विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश तो चीन हो जाएगा। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला देश पूछेगा तो रूस हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हमारे पर्यावरण के अपघटन के लिए उत्तरदायी नहीं है? पहला ऑप्शन है वृक्षारोपण, वन रोपण, दूसरा ऑप्शन है ठोस अवशिष्ट फेंकना, तीसरा ऑप्शन है वन उन्मूलन और चौथा ऑप्शन है जीवाश्म ईंधन का उपयोग। तो उत्तरदायी नहीं बोल रहा है तो नहीं उत्तरदायी के लिए वन रोपण हो जाएगा, बाकी अपघटन के लिए उत्तरदायी है, जैसे ठोस अवशिष्ट फेंकना, वन उन्मूलन और जीवाश्म ईंधन का उपयोग, ये सब से जो है पर्यावरण अपघटन होता है, लेकिन आपका क्वेश्चन पूछ रहा है कि उत्तरदायी नहीं है, तो वन रोपण इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति को उसके पड़ोसी ने चार किलो आंवला दिए एवं वह मुरब्बा बनाने की योजना बनाता है, उसे किस तकनीक को अपनाने की ज़रूरत है? पहला ऑप्शन है संरक्षण, दूसरा ऑप्शन है परिरक्षण, तीसरा ऑप्शन है अपघटन और चौथा ऑप्शन है पाश्चुरीकरण। तो आंवला का जो मुरब्बा बनाएगा तो उसको परिरक्षण करना पड़ेगा और दूध को जो शुद्ध किया जाता है पाश्चुरीकरण विधि से दूध को शुद्ध किया जाता है और जो है इसका परिरक्षण हो जाएगा। आंवला को मुरब्बा बनाने की योजना बनाता है तो उसको रखने के लिए परिरक्षण हो जाएगा आंसर इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। पहला ऑप्शन है वायु, दूसरा ऑप्शन है सूरज, तीसरा ऑप्शन है पौधे और चौथा ऑप्शन है जानवर। तो ऊर्जा का प्रमुख स्रोत जो है, ऊर्जा का प्रमुख स्रोत पृथ्वी पर सूरज हो जाएगा, सोलर एनर्जी जिसको बोला जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी घोंसले का निर्माण नहीं करता है? पहला ऑप्शन है कोयल, दूसरा ऑप्शन है कौवा, तीसरा ऑप्शन है गोरैया और चौथा ऑप्शन है बुलबुल। तो घोंसला का निर्माण जो नहीं करता है इसका राइट आंसर कोयल हो जाएगा।
बाकी सब घोंसला का निर्माण करता है, जैसे कौवा, गौरैया, बुलबुल, ये सब घोंसला का निर्माण करता है। कोयल घोंसला का निर्माण नहीं करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोयल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा महासागर अफ्रीका के पूर्व एवं ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में स्थित है? तो पहला ऑप्शन है प्रशांत महासागर, दूसरा ऑप्शन है हिंद महासागर, तीसरा ऑप्शन है अटलांटिक महासागर और चौथा ऑप्शन है दक्षिणी महासागर। महासागर अफ्रीका अफ्रीका पूर्व में एवं ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में स्थित है। तो अफ्रीका के पूर्व और ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में जो है हिंद महासागर हो जाएगा। इसका राइट आंसर हिंद महासागर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम की रासायनिक प्रकृति होती है। पहला ऑप्शन है प्रोटीन, दूसरा ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, तीसरा ऑप्शन है वसा और चौथा ऑप्शन है वसीय अम्ल। तो रेशम का जो है रासायनिक प्रकृति हो जाएगा प्रोटीन। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन था। आप लोग जो है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब इस चैनल को कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।